हेलो दोस्तों, comic story adda पे आपका स्वागत है। तो आज मैं लेकर आई हूँ Tulsi comics से। कॉमिक का नाम है जादूगर की बेटी। तो ये है हमारी इस कॉमिक का टाइटल। वैसे ये कॉमिक किसी कॉमिक का फर्स्ट पार्ट है, यानी कि इससे पहले मैंने एक कॉमिक अपलोड की थी जिसका नाम था मौत की आंधी। तो ये है उससे पहले का पार्ट मौत की आंधी, इस कॉमिक का सेकंड पार्ट है और ये है उसका फर्स्ट पार्ट। तो चलिए इस पार्ट को भी आखिर देख ही लेते हैं कि जादूगर की बेटी में आखिर ऐसा क्या था। तो उससे पहले कॉमिक में बढ़ने से पहले आप लोग कर लीजिए चैनल को सब्सक्राइब और अब बढ़ते हैं सीधा कॉमिक की तरफ। हमारी कॉमिक का नाम है जादूगर की बेटी। इसके लेखक हैं पपिंदर जुनेजा, चित्रांकन है Jasveen Singh Nar, golden line features और संपादन है प्रमिला जैन के। यहाँ से कॉमिक स्टार्ट होती है। विराटनगर के वार्षिकोत्सव में विभिन्न प्रतियोगिताओं के बाद जादूगर जमालो, अब तुम्हारी बारी है, तुम अपनी मंत्र विद्या के जौहर दिखाओ। जी महाराज। मंच पर पहुंचकर जादूगर जमालो ने अपने हाथ से एक डंडा निकाला और उस पर मंत्र पढ़ने के बाद, महाराज मेरे हाथ में ये साधारण सा डंडा है, लेकिन मैं दावा करता हूँ कि आपकी सेना का कोई भी सूरमा इस डंडे को उठा नहीं सकता। कहने के साथ ही जादूगर ने वह डंडा अपने निकट ही मंच पर फेंक दिया। तब जादूगर जमालो, मैं तुम्हारे इस डंडे को उठाकर इतनी दूर फेंकूंगा कि यह तुम्हें ढूंढने नहीं मिलेगा। शाबाश सेनापति वीरसेन। लेकिन यह क्या, उफ, यह डंडा तो हिला ही नहीं हिल रहा। हा हा हा, जरा और जोर लगाओ सेनापति जी। फिर हार कर सेनापति वीरसेन ने वह डंडा छोड़ दिया। हाँ, मैं तो हार गया। महाराज, सेनापति जी तो यह डंडा उठा नहीं सके। अब आप अपनी सेना के 10-20 बहादुर सैनिकों से कहें कि वह डंडा उठाकर दूसरी जगह रख दें ताकि मैं दूसरा खेल दिखा सकूं। फिर महाराज का इशारा पाते ही हम भी तो देखें इस जादूगर की जादूगरी, जो अगर हम लोग मिलकर भी इस डंडे को ना उठा सके तो लानत है हम पर। फिर सभी ने दम लगा लिया लेकिन उठा न सके। हा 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 हा, महाराज ये सैनिक तो इस डंडे को उठा नहीं सके, अब आप मेरे डंडे का कमाल देखिए। कहने के साथ ही जादूगर ने मग की एक कोई मंत्र पढ़ा तो आश्चर्यजनक, सर वाह। अगले ही पल सभी आश्चर्यजनक रह गए। ओ वाह जादूगर जमालो, वो सारे सैनिक उड़े चले गए सर। अब तुम कोई ऐसा खेल दिखाओ जो हम सब देखकर हैरत में डाल दें। महाराज का हुक्म सर आंखों पर, लेकिन ऐसा कोई खेल दिखाने से पहले मैं महाराज से अपनी जान बख्शना चाहता हूँ, क्योंकि हो सकता है महाराज मेरे इस खेल से मुझ पर क्रोधित हो जाएं। जादूगर जमालो, तुम शायद यह नहीं जानते कि हम खेलकूद का सिर्फ आनंद उठाते हैं, खेलकूद पर गुस्सा नहीं करते। बेहतर है महाराज। फिर शुम शड़ाक, अगले ही पल एक चमत्कार हुआ। आश्चर्य है, पलक झपकते ही राजा के सिंहासन पर जादूगर और जादूगर के स्थान पर राजा।
अरे, यह क्या है? ए जादूगर, तू मेरे सिंहासन पर क्यों बैठ गया? तू शायद नहीं जानता कि मुझे यह सब पसंद है, लेकिन यह नहीं। हा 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 हा, बहुत खूब, तुम कमाल के जादूगर हो जमालो। मैं जादूगर? बको मत, जल्दी से मेरे सिंहासन से नीचे उतरो। क्या? क्या बकता है तू जादूगर? सुनो प्रजाजनों, यह मुझे जादूगर और अपने आप को राजा कह रहा है। हा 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 हा। और अगले ही पल, सेनापति वीर सिंह गिरफ़्तार कर लो इसे, यह गुस्ताखी कर रहा है, गुस्ताखी पर उतर आया है। चलो महारानी, हम महल चलें। एकाएक रानी सुमनलता क्रोध से बेफर उठी और बोली, बदतमीज, तेरी यह खुर्रत कि तू मेरा हाथ पकड़े? और इससे पहले कि क्रोध में रानी जादूगर जमालो के गाल पर <laughs> गाल लाल करें कि तभी, ठहरो महारानी जी, आप मेरी जादूगरी से धोखा खाकर महाराज के साथ कोई गुस्ताखी ना करें। अगले ही पल राजा के स्थान पर खड़ा जादूगर जमालो कह रहा था, दरअसल मैंने मंत्र विद्या द्वारा महाराज की शक्ति और अपनी शक्ल आपस में बदल दी थी। हैं, ये क्या? क्या? फिर जादूगर जमालो ने मंत्र पढ़ा तो आश्चर्यजनक। तब राजा ऋतुसेन का छोटा भाई आगे बढ़ता हुआ बोला, वाकई जमालो, तुम्हारा प्रदर्शन बहुत ही अच्छा रहा। यह तो मेरी ओर से पाँच स्वर्ण, सौ स्वर्ण मुद्राएँ तुम्हारा इनाम। फिर समारोह के समापन के बाद जब जादूगर जमालो एक जंगल से होकर अपने गाँव की ओर बढ़ रहा था कि तभी अचानक भड़ाक, आ, कुछ उसको लगाकर जादूगर जमालो बेहोश होकर घोड़े से नीचे गिर पड़ा और अगले ही पर यह बेहोश हो गया है, इसका सामान समेटो और ले चलो इसे। फिर जब उसे होश आया तो उफ, मैं मैं कहाँ हूँ और मुझे किसने और क्यों कैद किया है? अगले ही पल वह चीख उठा, कौन है जिसने मुझे कैद किया है? तुरंत ही तहखाने की सीढ़ियों पर एक नकाबपोश प्रकट हुआ। ओह, तो तुम्हें होश आ गया जादूगर जमालो। कौन हो तुम और मुझे इस प्रकार बंदी बनाने के पीछे तुम्हारा क्या उद्देश्य है? धीरज रखो जादूगर, तुम्हें यहाँ लाने का उद्देश्य भी बताया जाएगा, लेकिन मैं अभी सुनना चाहता हूँ, तो सुनो। तुम मुझे वह मंत्र सिखाओ जिससे तुम दूसरों से अपनी शक्ल बदल लेते हो। असंभव, मंत्र विद्या सीखने के लिए मंत्र साधना करनी होती है, तो तुम मेरी शक्ल राजा ऋतुसेन जैसी कर दो ले, ताकि तुम्हें लोग राजा समझने लगे। हाँ, लेकिन मैं ऐसा नहीं करूँगा। ओ जादूगर, मैं तुम्हें सोने में तोल दूँगा। हाँ, और इनकार करने की सूरत में तुम्हें अपने प्राण भी गंवाने पड़ सकते हैं। मुझे अपने प्राणों की कतई चिंता नहीं है। तो तू ऐसे नहीं मानेगा शाका। और अगले ही पल फिर नकाबपोश का इशारा पाते ही शाका भयानक अंदाज से जादूगर की ओर बढ़ा। काश मेरा झोला मेरे पास होता तो मैं इसे कबूतर बना देता। हम्म, और फिर उसने जादूगर जमालो के लगा दिए थप्पड़, धार धार धार। मैं कहता हूँ अभी भी हाँ कर दे, क्यों बिना मतलब अपनी हड्डियाँ तोड़वाने में लगा है? तू चाहे जो कर ले शैतान, लेकिन मैं वो नहीं करूँगा जो तू चाहता है। शाका मार हरामजादे को। और फिर धाड़।
जादूगर मार खाते खाते बेहोश हो गया, लेकिन जब उसने हाँ नहीं किया तो हरामजादा बहुत ही सख्त जान है। हाँ सरदार, मुझे तो नहीं लगता कि ये इस तरीके से आपका काम करने पर राजी होगा। फिर क्या किया जाए? सरदार, यदि हमें इसकी कोई कमजोरी मिल जाए तो हो सकता है कि अपना काम बन जाए। वाह शाका, तेरी बुद्धि का भी जवाब नहीं, मेरे साथ आओ। फिर थोड़ी ही देर बाद वह नकाबपोश अपने साथियों के सामने खड़ा उनसे कह रहा था, शमशेर और वीरू, तुम दोनों आज जादूगर के गांव जाओ और अपने परिवार में जादूगर जिससे सबसे ज्यादा स्नेह करता हो उसे उठा लाओ। जी, लेकिन उसे यहाँ लाने की जगह नीली पहाड़ी वाली गुफा में ले जाना। जी सरकार। शमशेर और वीरू ने जादूगर के गांव पहुंचकर जब गांव वालों से पूछताछ की तो उन्हें पता चला कि जादूगर के परिवार में सिर्फ उसकी एक बेटी है। तो वाह, हमारा काम तो बिल्कुल आसान है। हाँ, जादूगर की बेटी का अपहरण तो हमारे लिए बाएं हाथ का काम है। फिर उस रात जब पूरा गांव सोया पड़ा था तो खटखट, ओह बापू, लेकिन जैसे ही उसने दरवाजा खोला, कौन हो तुम लोग? लड़की, हम लोग कोई भी हों, लेकिन आए तुम्हारे अपहरण के लिए हैं। हाँ, और अगले ही पल धाड़, आह! वीरू तेजी से जादूगर की बेटी की ओर बढ़ा। हाँ सोनाली, तेरे जैसे कुत्तों से निपटना जानती है, ठहर तेरी तो, और धाड़। और इसी के साथ वीरू और शमशेर सतर्क हो उठे। ये साधारण छोकरी नहीं बल्कि आफत की पुड़िया है, इसे काबू में करने के लिए हमें सावधानी बरतनी होगी। बोलो, तुम कौन हो और मेरा अपहरण क्यों करना चाहते हो? अभी बताते हैं। और कहने के साथ ही ठाक ढिशुम, सोनाली ने तो उन्हें ही उल्टा पीट दिया। फिर तुम दोनों ऐसे नहीं मानोगे। सोनाली ने अलमारी से इंसानी हड्डी का एक टुकड़ा उठाया और मंत्र पढ़ने लगी और अगले ही पल ही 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 नहीं, दो सांप निकले उस हड्डी से, फुस उनके गले में लिपट गए। अब बोलो कि तुम लोग कौन हो और क्यों मेरा अपहरण करना चाहते हो, और अगर तुमने अब भी जुबान न खोली तो मेरा इशारा पाते ही सांप तुम्हें डस लेंगे। रुको रुको, मैं बताता हूँ। मेरा नाम वीरू और इसका नाम शमशेर है। हम दोनों एक नकाबपोश के कहने पर तुम्हारा अपहरण करने आए थे। कौन है वह नकाबपोश? यह तो हम नहीं जानते, लेकिन यह जरूर जानते हैं कि इस समय तुम्हारे पिता जमालो भी उसकी कैद में हैं। असंभव, मेरे पिता को कैद करना एक साधारण मनुष्य के लिए असंभव है। मैं सच कह रहा हूँ जादूगर की बेटी, वह नकाबपोश तुम्हारे पिता से कोई काम कराना चाहता है, लेकिन तुम्हारे पिता ने उसका काम करने से इनकार कर दिया है। तब उस नकाबपोश ने हमें तुम्हारा अपहरण करने के लिए भेजा है। और उनकी पूरी बात सुनकर, ओह तो यह बात है, अब तुम मुझे वहां ले चलो जहां नकाबपोश ने मेरे पिता को कैद कर रखा है। नहीं, अगर हम तुम्हें वहां ले गए तो वह नकाबपोश हमें जिंदा नहीं छोड़ेगा, और यदि तुम मुझे वहां न ले गए तो तुम्हें जिंदा नहीं छोड़ूंगी। अगर तुमने हमें मार दिया तो तेरा बाप भी जिंदा नहीं बचेगा। क्या मतलब? मतलब कि ये अगर सुबह होने तक हम दोनों उस नकाबपोश के पास नहीं पहुंचे तो वह समझेगा कि जरूर कोई गड़बड़ है, और तब वह बिना सोचे समझे तेरे बाप को मार डालेंगे। उफ, अब मैं क्या करूं? फिर बहुत सोचने विचारने के बाद उसके मन ही मन एक निर्णय कर लिया। श्यूं शाम उम ओह।
सुनो, जहाँ तुम कहोगे मैं चलने को तैयार हूँ। बहुत खूब, अब की है तूने अक्लमंदी की बात। इस तरह जादूगर की बेटी को नीली पहाड़ी की गुफा में कैद करने के बाद वीरू और शमशेर नकाबपोश के पास पहुँचे। आओ शमशेर, काम हो गया। जी सरकार, यह लो जादूगर की बेटी की अंगूठी, इसे जमालू तुरंत पहचान लेगा। बहुत खूब, अब उस जादूगर को मेरा काम करना ही होगा। और अगले ही पल जमालो इस अंगूठी को पहचानता है। ये ये अंगूठी तो मेरी बेटी सोनाली की है। हाँ, अब तो तू समझ गया होगा कि तेरी बेटी इस समय मेरे कब्जे में है। और यदि अब भी तूने मेरी बात मानने से इनकार किया तो तेरी बेटी के टुकड़े टुकड़े कर दूँगा। नहीं, तू ऐसा नहीं करेगा, मैं काम करने के लिए तैयार हूँ। हा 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 हा। तुम मुझे राजा ऋतुसेन का चित्र ला कर दो, मैं तुम्हारी शक्ल राजा ऋतुसेन जैसी कर दूँगा। ऋतुसेन का चित्र कल तक तुम्हें मिल जाएगा। कहने के साथ ही नकाबपोश तहखाने की सीढ़ियों की ओर बढ़ा। फिर दूसरे दिन, यह लो ऋतुसेन का चित्र। हाँ, अब मेरे हाथ पैर खोलो ताकि मैं तुम्हारा काम कर सकूँ। ओ हाँ। नकाबपोश के कहने पर शाका ने जादूगर के हाथ पैर खोल दिए। मेरा झोला कहाँ है? और झोला मिलते ही शोंग शटांग वसूल मंत्र शुरू कर दिए। और फिर कुछ देर बाद, ये लो, जैसे ही तुम इस ताबीज को गले में पहनोगे तुम्हारी शक्ल राजा ऋतुसेन जैसी हो जाएगी और जब तुम यह ताबीज गले से उतारोगे तो अपनी असली सूरत में आ जाओगे। वाह। फिर नकाबपोश ने अपने गले में वह ताबीज पहनी और नकाब उतार दी। वाह सरदार, तुम्हारी शक्ल तो राजा ऋतुसेन से हूबहू मिलती है। अच्छा, ला आईना, मैं भी तो जरा देखूँ। और फिर हा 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 हा, मैं विराट नगर का राजा ऋतुसेन, हा हा हा। तभी तुम्हारा काम मैंने कर दिया, अब तुम मुझे और मेरी बेटी को आजाद कर दो। ए हाँ, वाह जमालो, तुम कमाल के जादूगर हो, मैं तुम्हें पुरस्कार देना चाहता हूँ और पुरस्कार मैं दूँगा मौत। खचा, गर्दन अलग कर दी जादूगर की। यह आपने क्या किया सरदार? शाका, यह राज रहे, इसके लिए इसे खत्म करना ज़रूरी था। और अब मैं जा रहा हूँ नीली पहाड़ी, क्योंकि मुझे जादूगर की बेटी को भी खत्म करना है। फिर थोड़ी देर बाद वह घोड़े पर सवार होकर नीली पहाड़ी की ओर बढ़ रहा था। जादूगर की बेटी के बाद नंबर है राजा ऋतुसेन का। और फिर कुछ देर की यात्रा के बाद, कहाँ है वह लड़की? अंदर। फिर जैसे ही वह अंदर पहुँचा, वाह इतनी खूबसूरत, कौन हो तुम और मुझसे क्या चाहते हो? लड़की, आया तो था मैं यहाँ तेरी मौत बनकर, लेकिन तू इतनी खूबसूरत है कि तुझे मार नहीं सकता। मैं तुम्हें अपनी रानी बनाऊँगा। रानी? तो इसका मतलब तुम इसी देश के राजा हो? हाँ। नकाबपोश गले में तावीज पहनने के बाद चेहरे से नकाब उतारता हुआ बोला, मैं हूँ विराट नगर का राजा ऋतुसेन।
मेरे पिताजी कहाँ हैं? तुम्हारे आदमी ने मुझे बताया कि वह तुम्हारी कैद में है। हाँ, तेरा बाप मेरी ही कैद में था, लेकिन अब मैंने उसे दूसरी दुनिया में पहुंचा दिया है। क्या? पापी, क्यों मारा तूने उन्हें? क्या बिगाड़ा था उन्होंने तेरा? वह एक ऐसा राज जानता था जो उसकी मौत का कारण बना। हत्यारे, मैं तुझे जिंदा नहीं छोड़ूंगी। मैं अपने बापू की मौत का बदला लूंगी तुझसे। खाक उड़ा दूंगी मैं विराटनगर की। हा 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 हा, वह हंसने लगा। तू कुछ भी नहीं कर पाएगी लड़की, तुझे या तो मेरी रानी बनना होगा या मेरे हाथों मरना होगा। मैं तीन दिन बाद यहाँ आऊंगा, इनमें से जो भी रास्ता चुनना हो मुझे बता देना। दुष्ट! कहने के साथ ही उसने अपने चेहरे का नकाब पहनने के बाद गले से ताबीज उतारी और फिर बाहर की ओर बढ़ा। शैतान, तूने मेरे देवता समान बापू की हत्या कर अच्छा नहीं किया, तुझे उसके खून की कीमत चुकानी होगी। फिर उसी रात वह नकाबपोश खिड़की के रास्ते राजा ऋतुसेन के शयन कक्ष में दाखिल हुआ। कितनी मस्ती की नींद सोया हुआ है यह, जब से कुछ ही देर बाद इस पलंग पर मैं भी मस्ती की नींद सोऊंगा। और फिर राजा के निकट पहुंचने पर उसने हाथ से राजा का मुंह दबाया और दूसरे हाथ से राजा ऋतुसेन बिना चीखे ही अपनी चेतना खो बैठा और अगले पर घर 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 वह शायद तहखाने जैसे रास्ते में पहुंचा। अब इसे बांध दूं। बंधने के बाद छिपा गुस्ताख, कौन हो तुम और तुम्हारी इस हरकत का मतलब क्या है? हा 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 हा, लो पहचानो मुझे। जबर सिंह, तुम क्या चाहते हो? तुम विराट नगर का राज सिंहासन। असंभव, विराट नगर की प्रजा तुम्हें राजा के रूप में कतई स्वीकार नहीं करेगी। करेगी, जरूर करेगी। फिर कहने के साथ ही उसने जादूगर द्वारा तैयार माला गले में पहनी। अब बोलो भ्राताश्री, विराटनगर की प्रजा मुझे राजा स्वीकार करेगी ना? हा हा हा, तुम बोलते क्यों नहीं ऋतुसेन? कमीने, आखिर तूने जता दिया कि तू मेरा सौतेला भाई है, लेकिन एक बात याद रख, तू इस बहरूप से प्रजा को धोखा दे सकता है, किंतु रानी सुमनलता और राजकुमार अभय सेन को नहीं। इसकी फिक्र मत करो ऋतुसेन, जल्दी ही राजकुमार और रानी भी यहाँ होंगे। फिर मैं तुम तीनों को एक साथ मौत के घाट उतारकर निश्चिंत होकर विराट नगर पर राज करूंगा। दुष्ट आस्तीन के सांप, हा हा हा, कमीने! अट्टहास लगाता हुआ जबरसेन पलटा और उसी गुप्त रास्ते से राजा ऋतुसेन के शयन कक्ष में पहुंचा। हा हा हा, मैं राजा ऋतुसेन, हा हा हा, और फिर सो गया। और दूसरे दिन सुबह उठते ही उसने सेनापति वीरसेन को अपने कक्ष में बुलाया। सेनापति, राजकुमार अभय सेन इन दिनों कर्णपुर अपने मामा के यहाँ हैं, उसे तुरंत ही यहाँ बुलवाया जाए। जी महाराज। फिर सेनापति के जाने के बाद अब मुझे राज दरबार के लिए तैयार होना चाहिए। वह समय से राज दरबार पहुंचा। राजा ऋतुसेन जिंदाबाद, महाराज की जय हो।
फिर दरबार का कार्य शुरू हुआ। महाराज, इस वर्ष राज्य में फ़सल कुछ कमज़ोर हुई है, अतः किसान लोग कर में कुछ छूट चाहते हैं। ठीक है महामंत्री जी, इस वर्ष किसानों को आधा कर माफ़ किया जाता है। यह सुनते ही प्रजा जय जयकार कर उठी। मैंने वही निर्णय लिया जो इस मौके पर ऋतुसेन लेता, और ऐसा इसलिए कि प्रजा को या मंत्रीगण को मुझ पर कतई किसी प्रकार का संदेह न हो। इधर कर्णपुर में जब राजकुमार अभयसेन ने राजा ऋतुसेन का संदेश मिला तो वह अपने मामा देवधर से आज्ञा लेकर तुरंत ही संदेशवाहक सैनिक के साथ विराट नगर की ओर चल पड़ा। न जाने पिताजी ने एकाएक ही मुझे क्यों बुलवाया है। फिर जब वे एक जंगल से होकर आगे बढ़ रहे थे कि एकाएक, ओह, यह कैसा तूफ़ान है। अगले ही पल तूफ़ान के साथ साथ बारिश भी शुरू हो गई। उफ, अब क्या किया जाए? तभी राजकुमार का घोड़ा एकाएक बेकाबू होकर एक तरफ़ भागा। अब अब जल्दी ही बेकाबू हो चुके घोड़े को छोड़ना होगा, वरना हो सकता है यह मुझे साथ लेकर किसी खाई में छलांग लगा दे। फिर जब राजकुमार किसी तरह घोड़ा रोक पाने में सफल न हुआ तो वह कूद पड़ा। अब इस बारिश से बचने के लिए मुझे सुरक्षित स्थान की तलाश करनी होगी, वरना अगर कुछ देर और बारिश में भीगता रहा तो ठंड लग जाएगी। यह सोच वह पैदल ही पड़ने लगा। तो आगे है ये सवाल, क्या जबरसेन की योजना सफल रही? क्या वह राजा ऋतुसेन, रानी सुमनलता और राजकुमार अभयसेन को खत्म कर सका? जादूगर की बेटी का क्या हुआ? क्या वह अपने पिता की हत्या का बदला ले सकी? इसी तरह के और भी कई प्रश्नों का उत्तर जानने के लिए तुलसी कॉमिक में प्रकाशित मौत की आंधी अवश्य पढ़ें। और ये हम भी आपसे कहेंगे कि मौत की आंधी वाली कॉमिक अवश्य पढ़ें, जो कि मैं इस चैनल पर अपलोड कर चुकी हूँ। तो अभी तक आप लोगों को ये कॉमिक कैसी लगी और इसके आगे की कॉमिक यानी कि मौत की आंधी, जो कि आपको मेरे चैनल पे मिल जाएगी, तो जाइएगा और वो कॉमिक ज़रूर पढ़िएगा। तो मैं लेकर आती हूँ कोई दूसरी कॉमिक, लेकिन जाने से पहले अगर आपको कॉमिक पसंद आई हो तो कमेंट करके बताइएगा और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलिएगा। Thank you.